नमस्कार दोस्तों, डेट है आज की 14 October 2021 और स्वागत है आपका Editorial Discussion में। चार इश्यूज आज हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले आर्टिकल हम डिस्कस करेंगे अफगानिस्तान से संबंधित, इंडिया अफगानिस्तान की कैसे मदद कर सकता है। दूसरा आर्टिकल हम डिस्कस करेंगे ऑर्गेनिक फार्मिंग से संबंधित, ये लाइव मिंट का आर्टिकल है ऑर्गेनिक फार्मिंग का। तीसरा आर्टिकल हम डिस्कस करेंगे Climate finance से संबंधित और चौथा आर्टिकल टेररिज्म से संबंधित। टेररिज्म से संबंधित आर्टिकल हम डिस्कस करेंगे, थोड़ा सा बेसिक भी डिस्कस करेंगे साथ में। क्वेश्चन भी देख लीजिए जो आपको अटेम्प्ट करना है। यूपीएससी ने टेररिज्म से संबंधित क्वेश्चन पूछा था 2018 में, ये आपको आज अटेम्प्ट करना है। क्वेश्चन है, terrorism is emerging as a competitive industry over the last few decades, analyse the above statement. Terrorism यानी आतंकवाद पिछले कुछ दशकों में एक कॉम्पिटिटिव इंडस्ट्री के तौर पे इमर्ज हो रहा है। इस स्टेटमेंट को आपको एनालाइज करना है। तो चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल अफगानिस्तान के इशू पर जी ट्वेंटी की मीटिंग से संबंधित है। आप जीएस पेपर सेकंड के इस टॉपिक से आर्टिकल को कनेक्ट कर सकते हो। कंटेस्ट देखो ये है, हाल ही में जी ट्वेंटी कंट्रीज की एक मीटिंग ऑर्गेनाइज होती है अफगानिस्तान के इशू पर। इस मीटिंग में बोलते हुए प्रधानमंत्री मोदी ने बोला, सर्दियां नज़दीक हैं, अगर जल्द ही अफगानिस्तान की मदद नहीं की गई तो वहां पर लाखों लोग भूखे मर जाएंगे। देखो, जैसे ही तालिबान ने अफगानिस्तान की सत्ता पर कब्जा किया, यूएस ने अफगानिस्तान के बिलियन ऑफ डॉलर्स जो हैं वो फ्रीज कर दिए। इसके साथ साथ विभिन्न एड एजेंसी से और विभिन्न कंट्रीज से पहले जो अफगानिस्तान को मदद आ रही थी ना, वो मदद आनी भी एकदम से बंद हो गई। अब हालात ये हैं कि तालिबान के पास इवन एम्प्लॉयज़ को सैलरी देने के लिए पैसे नहीं हैं। यूएनएचसीआर ने भी गुहार लगाई थी, फंड्स आने चाहिए मदद के तौर पर अफगानिस्तान के लिए, क्योंकि अफगानिस्तान में 2 करोड़ लोग ऐसे हैं जिन्हें अभी जान बचाने के लिए ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस देना जरूरी है। और यूएन भी कहता है रिलीफ ऑपरेशंस चलाने के लिए जितने पैसे चाहिए अभी सिर्फ 35% फंड्स हमें मिले हैं। क्वेश्चन ये उठता है, कैसे इंडिया मदद कर सकता है अफगानिस्तान की? देखो, पहले तो इंडिया ने 3 बिलियन डॉलर्स की इन्वेस्टमेंट की थी अफगानिस्तान में, ये आपको पता है। बट अब चूंकि तालिबान सत्ता में आ चुका है और तालिबान के आपको पता है लिंक हैं ऐसे लोगों के साथ जो इंडिया के इंटरेस्ट के अगेंस्ट काम करते हैं। जैसे कि देखो, तालिबान में हक्कानी नेटवर्क भी है। तालिबान तो एक मूवमेंट है ना, तालिबान की मूवमेंट में एक बड़ा ग्रुप है हक्कानी नेटवर्क। हक्कानी नेटवर्क के पाकिस्तान के साथ बहुत अच्छे रिश्ते हैं और पाकिस्तान की खुफिया एजेंसी आईएसआई के कहने पर हक्कानी नेटवर्क ने अफगानिस्तान में इंडियन एम्बेसी को टारगेट किया था, वहां पर बॉम्ब अटैक किया था।
तो ऐसे लोग अभी फिलहाल अफगानिस्तान में सत्ता में हैं जो इंडिया के इंटरेस्ट के अगेंस्ट काम करते हैं। तो इंडिया कैसे मदद करे अफगानिस्तान की? इंडिया के पास कुछ ऑप्शंस हैं, जैसे कि देखो, या तो इंडिया काबुल में डायरेक्ट फूड एड दे दे, मतलब कि आप पैसा मत दो, आप फूड ग्रेन प्रोवाइड कर दो, जैसे वीट, ग्रेन, फोर्टिफाइड बिस्किट्स, दूसरे पैकिंग वाले फूड। इससे देखो फायदा अफगानिस्तान की जनता को होगा। अगर आप पैसा देते हो तो उसका तालिबान वाले गलत इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये पहला इंडिया के पास ऑप्शन है, डायरेक्टली फूड ग्रेन प्रोवाइड करना। दूसरा ऑप्शन इंडिया के पास ये हो सकता है, देखो अफगानिस्तान के ना बहुत सारे रिफ्यूजीज, मतलब अफगानिस्तान के बहुत सारे लोग रिफ्यूजीज बन के पड़ोसी देशों में चले गए हैं, जैसे कुछ ईरान में चले गए हैं, कुछ सेंट्रल एशियन कंट्रीज में चले गए हैं, जैसे उज्बेकिस्तान, तजाकिस्तान। तो इन सेंट्रल एशियन कंट्रीज को इंडिया के द्वारा मदद दी जा सकती है ताकि ये central Asian countries Afghan refugees का ज़्यादा अच्छे से ख्याल रख सकें। ये दूसरा ऑप्शन है। तीसरा ऑप्शन इंडिया के पास ये हो सकता है अफगान लोगों की मदद करने का। देखो अफगानिस्तान में बहुत सारी एनजीओज, बहुत सारी इंटरनेशनल एजेंसीज जैसे यूएनएचसीआर, ये भी काम कर रहे हैं। तो इंडिया इनको मदद दे सकता है ताकि ये लोग और अच्छे ढंग से अफगान लोगों की मदद कर सकें। देखो तालिबान के सत्ता में आने के बाद हमें अफगानिस्तान से मुंह तो बिल्कुल नहीं मोड़ना चाहिए, क्योंकि अफगान लोगों की, अफगान लोगों के मन में इंडिया के प्रति काफ़ी ज़्यादा रिस्पेक्ट है, इंडिया की सॉफ्ट पावर है अफगानिस्तान के लोगों में। तो इस मुश्किल की घड़ी में हमें अफगान लोगों को बिल्कुल भी नहीं छोड़ना चाहिए। लेकिन मदद कैसी की जाए ये सरकार डिसाइड कर दे, कर सकती है कि कौन सा जो ऑप्शन है वो बेस्ट इंडिया के इंटरेस्ट में है और जिससे बेस्ट इंपैक्ट पड़ेगा, मतलब अफगान लोगों को सबसे ज़्यादा फायदा होगा। और वैसे देखो एक बात बोली जाती है कि अफगानिस्तान की मदद करना ना सिर्फ ह्यूमैनिटेरियन पॉइंट ऑफ व्यू से सही है, बल्कि पूरे रीजन की और वर्ल्ड की पीस के लिए भी जरूरी है। वहां लोग देखो भूखे मर रहे हैं तो ह्यूमैनिटी के हिसाब से मदद करना तो जरूरी है ही, लेकिन इसके साथ साथ अगर अफगानिस्तान में देखो इतनी ज़्यादा गरीबी आएगी, लोगों के पास खाना भी नहीं है, तो ऐसी सिचुएशन में तो क्राइम और ज़्यादा बढ़ेगा, ऐसी सिचुएशन में आतंकवाद और ज़्यादा बढ़ेगा, जिसका खामियाजा पूरे वर्ल्ड को भुगतना पड़ेगा। तो ये हमने ब्रीफ में एक आर्टिकल डिस्कस किया अफगानिस्तान से संबंधित। चलते हैं आगे। इसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल ऑर्गेनिक फार्मिंग से संबंधित है। आप जीएस पेपर थ्री के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। ऑर्गेनिक फार्मिंग का मतलब क्या है? देखो ऑर्गेनिक फार्मिंग में ना केमिकल्स का इस्तेमाल नहीं होता। ये जो मार्केट में फर्टिलाइजर या फिर पेस्टिसाइड्स मिलते हैं ना, फर्टिलाइजर फसल की पैदावार को इंक्रीज करने के लिए और पेस्टिसाइड्स कीड़े मकोड़ों को मारने के लिए ताकि फसल को नुकसान ना पहुंचे, इनका इस्तेमाल नहीं किया जाता। इनके बजाय इस्तेमाल किया जाता है नेचुरल चीज़ों का। जैसे देखो एनिमल्स का वेस्ट है, या फिर ऑर्गेनिक वेस्ट है, कुछ पेड़ पौधे गल गए, फ्रूट्स गल गए, उनको खाद के तौर पे इस्तेमाल किया जाता है। नेचुरल टेक्निक्स जैसे क्रॉप रोटेशन, इन सब नेचुरल चीज़ों की सहायता से जो खेती की जाती है उसको कहते हैं ऑर्गेनिक फार्मिंग। ऑर्गेनिक फार्मिंग देखो वैसे तो बहुत बढ़िया है, इसको सरकार प्रमोट भी काफ़ी करती है, क्योंकि बहुत ज़्यादा केमिकल्स का इस्तेमाल जब हम खेती में करते हैं ना, एक बार के लिए तो फसल की पैदावार बढ़ जाती है, लेकिन कंटिन्यूअस फर्टिलिटी मेंटेन कर पाना सोइल की बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है। और केमिकल्स का इस्तेमाल जब खेती में होता है, हम वही पैदावार कंज्यूम करते हैं कंज्यूमर्स, तो फिर उनकी सेहत पर भी असर पड़ता है। इसलिए कुछ कुछ तो लोगों में जागरूकता है कि ऑर्गेनिक चीज़ों का, ऑर्गेनिक फूड का ज़्यादा इस्तेमाल किया जाए। बट देखो ऑर्गेनिक फार्मिंग में ना बहुत सारे इश्यूज हैं। सबसे बड़ा इशू तो देखो पैदावार का है। जब ऑर्गेनिक फार्मिंग की जाती है ना, तो शुरुआत में देखो इतनी ज़्यादा पैदावार नहीं होती, यील्ड काफ़ी कम होती है, तो किसानों को नुकसान होता है। दूसरा प्राइस एंड डिमांड। अब देखो ऑर्गेनिक फार्मिंग कोई किसान कर रहा है, पैदावार भी ज़्यादा नहीं हो रही, तो कम से कम फसल के जो रेट हैं, मतलब जिस रेट पर किसान की फसल बिके वो तो ज़्यादा होना चाहिए ना, लेकिन ज़्यादा हो नहीं पाता वो रेट। बहुत कम लोग ऐसे हैं जो ऑर्गेनिक फूड को पसंद करते हैं, इतनी ज़्यादा डिमांड नहीं है। जितनी ज़्यादा कंज्यूमर में अवेयरनेस बढ़ेगी ना ऑर्गेनिक फूड के प्रति, उतना ही डिमांड ज़्यादा बढ़ेगी, ऑर्गेनिक फूड की डिमांड ज़्यादा बढ़ेगी तो किसानों को फसलों के उचित दाम मिलेंगे। लेकिन अभी फ़िलहाल ऐसा हो नहीं रहा है। नेक्स्ट इशू क्वालिटी का भी है। अब कोई फर्जी बोल देता है कि देखो ये ऑर्गेनिक है भैया, खा के देखो। कोई क्वालिटी पैरामीटर तो होना चाहिए ना, प्रॉपर क्वालिटी कंट्रोल होना चाहिए जिसके बेस पे सिर्फ ऑर्गेनिक फूड ही बिके ऑर्गेनिक फूड के नाम पर। ऐसा नहीं कि दूसरा फूड भी बिक रहा है ऑर्गेनिक फूड के नाम पर, तो क्वालिटी कंट्रोल जरूरी है। नेक्स्ट, सरकार देखो अभी जैसे फर्टिलाइजर पर किसानों को सब्सिडी देती है, पेस्टिसाइड्स पर सब्सिडी देती है, लेकिन ऑर्गेनिक इनपुट पर किसी प्रकार की सब्सिडी किसानों को नहीं मिल पाती। मतलब ऑर्गेनिक फार्मिंग में जो इनपुट्स इस्तेमाल होते हैं ना, जैसे एनिमल वेस्ट या फिर दूसरा ऑर्गेनिक वेस्ट, उन पर भी तो कोई ना कोई सब्सिडी मिलनी चाहिए ना। तो ये इश्यूज हैं ऑर्गेनिक फार्मिंग में। लास्ट वाला तो रिपीट है। इसके बाद आर्टिकल में कहा जाता है नॉर्थ ईस्ट में ऑर्गेनिक फार्मिंग का काफी ज्यादा स्कोप है। कैसे? एक तो देखो नॉर्थ ईस्ट में अभी भी खेती में ज्यादा केमिकल्स का इस्तेमाल नहीं होता। मतलब नॉर्थ रीजन है वहां पे तो आपको पता है जब से ये हरित क्रांति आई थी तो ये फर्टिलाइजर्स पेस्टिसाइड्स का इस्तेमाल जो है बहुत ज़्यादा बढ़ गया। और ये हरियाणा पंजाब, ये तो देखो वेस्टर्न यूपी प्रोस्पर रीजन है, यहाँ पे किसानों के पास पैसे हैं तो यहाँ पे फर्टिलाइजर्स पेस्टिसाइड्स इनका इस्तेमाल ज़्यादा होता है। लेकिन नॉर्थ ईस्ट के किसान इतने ज़्यादा संपन्न नहीं हैं, तो परंपरागत रूप से वहाँ पर एग्रोकेमिकल्स और केमिकल फर्टिलाइजर्स का इस्तेमाल कम होता है।
ऑर्गेनिक फार्मिंग को प्रमोट करने के लिए नॉर्थ ईस्ट के रीजन्स नेचुरल चॉइस हैं। सिक्किम का एग्जाम्पल लीजिए, सिक्किम हमारे देश का पहला ऑर्गेनिक स्टेट है। सिक्किम दूसरे जो नॉर्थ ईस्ट के राज्य हैं उनको भी राह दिखा रहा है कैसे ऑर्गेनिक फार्मिंग को प्रमोट किया जा सकता है। अभी देखो नॉर्थ ईस्ट रीजन का 90,500 हेक्टेयर का जो लैंड है वो ऑर्गेनिक कल्टीवेशन के अंतर्गत आता है, लेकिन ज़्यादातर ये जो 90,500 हेक्टेयर का लैंड है ना, ऑलमोस्ट थ्री फिफ्थ यानी 60% तो अकेले सिक्किम में है। लेकिन मेघालय, असम कुछ ऐसे राज्य हैं जो ऑर्गेनिक फार्मिंग के मामले में अब धीरे-धीरे आगे निकल रहे हैं। इसके अलावा कुछ और फैक्ट्स भी आप देखिए जो प्री, प्री के हिसाब से भी इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। हमारे देश में टोटल जितना पाइनएप्पल प्रोड्यूस होता है ना, उसमें नॉर्थ ईस्ट रीजन 45% कंट्रीब्यूट करता है और पूरे वर्ल्ड में जितनी इलायची प्रोड्यूस होती है सिक्किम उसमें 54% कंट्रीब्यूट करता है। नॉर्थ ईस्ट रीजन हमारे देश में fourth largest producer of oranges है, यानी चौथे नंबर पे सबसे ज़्यादा संतरे इंडिया में नॉर्थ ईस्ट रीजन में प्रोड्यूस होते हैं। इसके अलावा देखो one of the best quality का अदरक जो है वो नॉर्थ ईस्ट रीजन में प्रोड्यूस होता है और नॉर्थ ईस्ट रीजन कुछ नीचे क्रॉप्स के लिए भी जाना जाता है। जैसे असम में देखो Assam lemon, Johar rice, medicinal rice, passion fruits, इनकी डिमांड मार्केट में ज़्यादा है। तो इन प्रोडक्ट्स को अगर देखो ऑर्गेनिक डायमेंशन दी जाए ना, तो शायद ये जो प्रोडक्ट्स हैं वो और भी ज़्यादा बिकेंगे। तो आवश्यकता ये है कि जो इन इश्यूज की हमने बात की ना, ये इश्यूज कैसे ना कैसे करके सरकार को एड्रेस करने होंगे अगर सरकार ऑर्गेनिक फार्मिंग को बूस्ट करना चाहती है, चाहती है कि हमारे देश के किसान ज़्यादा से ज़्यादा ऑर्गेनिक फार्मिंग करें, तो सरकार को ये इश्यूज एड्रेस करने होंगे। चलते हैं आगे। इसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल Climate finance से संबंधित है। आप जीएस पेपर 3 के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। देखो 2015 के पेरिस क्लाइमेट चेंज एग्रीमेंट में यह तय हुआ था 2020 के बाद हर साल डेवलप कंट्रीज डेवलपिंग कंट्रीज को 100 बिलियन डॉलर्स की मदद देंगे ताकि डेवलपिंग कंट्रीज क्लाइमेट चेंज से निपट सकें। मैं फिर से बोलता हूं, 2015 में साइन हुए पेरिस क्लाइमेट चेंज एग्रीमेंट में यह तय हुआ था कि 2020 के बाद हर साल डेवलप्ड कंट्रीज डेवलपिंग कंट्रीज को 100 बिलियन डॉलर्स की मदद देंगे ताकि डेवलपिंग कंट्रीज ज़्यादा अच्छे ढंग से क्लाइमेट चेंज से निपट सकें। अभी तक देखो ये टारगेट अचीव तो नहीं हुआ है, लेकिन कुछ मीडिया रिपोर्ट्स ये सामने आई हैं कि 2025 आते आते डेवलप कंट्रीज अपने इस कमिटमेंट को पूरा कर देंगी। OECD एक ग्रुप है, organisation for economic cooperation and development, इस ग्रुप ने भी कहा 2018 में डेवलप कंट्रीज ने जो डेवलपिंग कंट्रीज को मदद दी ना क्लाइमेट चेंज से निपटने के लिए, वो 78.9 बिलियन डॉलर्स की थी। राइटर इन चीजों से इत्तेफाक नहीं रख, रखते। राइटर कहते हैं देखो डेवलप कंट्रीज जो है ना, सही मायनों में बहुत कम मदद कर रहे हैं डेवलपिंग कंट्रीज को इस रिस्पेक्ट में, क्योंकि देखो ये जो 78 बिलियन डॉलर्स की मदद गई है ना 2018 में डेवलप कंट्रीज की तरफ से डेवलपिंग कंट्रीज को, सबसे बड़ी बात ये सारा पब्लिक फाइनेंस नहीं है, मतलब डेवलप कंट्रीज की सरकारों ने मदद नहीं दी है। इवन प्राइवेट फाइनेंस अगर कुछ हुआ है, प्राइवेट कंपनीज ने कुछ मदद की है, तो उसे भी डेवलप कंट्रीज ने अपने इस 100 बिलियन डॉलर्स के आंकड़े में काउंट कर लिया है। तो पब्लिक फाइनेंस की बात हुई थी, यानी सरकारों की तरफ से मदद की बात हुई थी, बाकी कंपनीज जो मदद करेंगी वो तो अलग हैं। दूसरा, जब हम मदद की बात करते हैं ना कि डेवलप कंट्रीज डेवलपिंग कंट्रीज की 100 बिलियन डॉलर्स की मदद करेंगी, तो देखो इसका मतलब ये होता है एड देंगी, ग्रांट देंगी, मतलब पैसा देंगी सीधा सीधा डेवलप कंट्रीज डेवलपिंग कंट्रीज को, जो वापस नहीं लेना है उनको। लेकिन डेवलप कंट्रीज क्या कर रही हैं, लोन दे देती हैं, ग्रीन लोन दे दिया कि आप कोई ग्रीन प्रोजेक्ट इस्टेब्लिश कर लो, इसके लिए हम आपको लोन दे देते हैं। भैया डेवलप कंट्रीज ये पैसा बाद में मांगेगी भी तो सही ना डेवलपिंग कंट्रीज से, तो ये भी आंखों में धूल झोंकने वाली बात है। इसके अलावा तीसरी चीज, बहुत सारी मदद जो डेवलप कंट्रीज के द्वारा डेवलपिंग कंट्रीज को की जाती है ना, वो डायरेक्ट क्लाइमेट एक्शन को एड्रेस नहीं करती हैं। इवन फूड के लिए, मेडिसिन के लिए भी अगर मदद कर दी डेवलप कंट्रीज ने डेवलपिंग कंट्रीज को, तो भी वो बोल देते हैं कि ये डायरेक्टली इनडायरेक्टली क्लाइमेट चेंज को एड्रेस करने की दिशा में मदद करेगी। लेकिन देखो ऐसा नहीं है, डायरेक्ट जिससे क्लाइमेट चेंज एड्रेस हो उस मदद की आप बात कीजिए। इवन देखो बोलता तो यूएसए भी है, अब ट्रंप के कार्यकाल में तो USA Paris climate change agreement से पीछे हट गया था, लेकिन अब बाइडन राष्ट्रपति हैं तो बाइडन ने बोला है 2024 आते आते हम एनुअल जो Climate finance है, यानी डेवलपिंग कंट्रीज को जो मदद की जाती है उसे डबल कर देंगे। लेकिन यूएसए का इतिहास बताता है कि ऐसा पॉसिबल होगा नहीं। यूएसए जो कमिटमेंट करता है ना इस मामले में, वो पूरी नहीं करता है। कंक्लूजन में कहा जाता है आवश्यकता देखो ये है कि जल्द से जल्द डेवलप कंट्रीज अपना वादा निभाएं। अगर देखो इस प्रकार से आप मदद दोगे और बोलोगे बाद में कि ये तो लोन है, वापस देना पड़ेगा आपको, ऐसे तो देखो जो गरीब देश हैं वो ग्रीन डेट ट्रैप में फंस जाएंगे। जैसे चाइना का डेट ट्रैप है ना, उसी प्रकार से कर्ज का जो बोझ है गरीब देशों पर, डेवलपिंग कंट्रीज पे, वो बहुत ज्यादा बढ़ जाएगा। ऐसी सिचुएशन में क्लाइमेट चेंज एड्रेस नहीं होगा।
तो ये पूरा आर्टिकल हमने डिस्कस किया, चलते हैं आगे। इसके बाद लास्ट जो आर्टिकल है वो टेररिज्म से संबंधित है। आप जीएस पेपर थ्री के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। एम के नारायणन जो देखो पास्ट में नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर रह चुके हैं, इन्होंने ये आर्टिकल लिखा है। तो पहले हम सिलेबस में जीएस पेपर थ्री के सिक्योरिटी में जो टॉपिक है टेररिज्म, उसके कुछ बेसिक्स डिस्कस करते हैं, उसके बाद आज का ये आर्टिकल डिस्कस करेंगे। सबसे पहले तो देखो आप ये जान लीजिए, टेररिज्म यानी आतंकवाद एक मॉडर्न फेनोमेनन नहीं है। ऐसा नहीं कि वर्ल्ड ट्रेड सेंटर के ऊपर हमले के बाद आतंकवाद की शुरुआत हुई हो। आतंकवाद एक बहुत पुराना फेनोमेनन है। एग्जाम्पल्स के तौर पर 70 एडी में जूइश ग्रुप्स, जिन्हें शिकारी कहा जाता था, ये देखो रोमन्स को किडनैप किया करते थे या फिर उन जूइश लोगों को किडनैप किया करते थे, उनको मारा करते थे जो रोमन्स का साथ देते थे। India में भी ठगी सिस्टम के बारे में आपने पढ़ा होगा मॉडर्न India में। ठगी सिस्टम में ये एक प्रकार से देखो रिचुअल होता था जो काली माता को खुश करने के लिए होता था। वैसे थर्टींथ सेंचुरी से यानी तेरहवीं शताब्दी से ठगी संबंधित इंसिडेंट्स India में देखने को मिलते हैं, लेकिन ठगी बहुत ज़्यादा बढ़ गई नाइनटीन सेंचुरी में। उस समय ब्रिटिशर्स को कैंपेन भी लॉन्च करना पड़ा ठगी को ख़त्म करने के लिए। और देखो जब फ्रेंच रेवोल्यूशन हुई 1789 में फ्रेंच रेवोल्यूशन आई फ्रांस में, और सत्रह सौ तिरानवे चौरानवे के आसपास फ्रांस में रीन ऑफ टेरर देखने को मिला। उस समय जैकोबियंस रोब्सपियर की अध्यक्षता में लोगों को मारा करते थे ये बोल के कि आप तो रेवोल्यूशन के दुश्मन हो, you are the enemy of revolution. ऐसा बोल बोल के उस समय जैकोबियंस के द्वारा चालीस हजार लोगों की हत्याएं कर दी गई। तो वो देखो टेरर का दौर था और वहीं से टेररिस्ट वर्ड भी निकल के आता है। तो ये हमने समझा कि टेररिज्म एक मॉडर्न फेनोमेनन नहीं है। 2000 साल पहले भी, ऑलमोस्ट 2000 साल पहले टेररिज्म के एग्जाम्पल्स देखने को मिलते हैं। बट देखो एक बात यहां पे मेंशन करने लायक है, नाइनटीन नाइंटीज़ तक टेररिज्म को security concern of the second order माना जाता था। मतलब सिक्योरिटी कंसर्न तो था टेररिज्म, लेकिन इतना ज्यादा सीरियस टेररिज्म को नहीं लिया जाता था। दूसरे देश से जो खतरा है उसको ज्यादा सीरियस लिया जाता था विभिन्न देशों के द्वारा कि हाँ ये मेरा दुश्मन देश है, इससे खतरा है, इससे बचने की तैयारी करनी है। लेकिन किसी नॉन स्टेट एक्टर से बहुत ज्यादा खतरा है कि स्पेशली बहुत जबरदस्त तैयारी की जाए वाइड स्केल पे युद्ध स्तर पर, वो नहीं देखा जाता था। लेकिन जब देखो 2001 में वर्ल्ड ट्रेड सेंटर के ऊपर हमला हुआ तो फिर टेररिज्म को लेके विभिन्न देशों की जो सोच है वो बदल गई।
देखो, टेररिज्म की काफ़ी सारी वेव्स हैं, ये हम आगे इस लेक्चर में डिस्कस भी करेंगे कि first wave of terrorism, second wave of terrorism, मतलब कैसे टेररिज्म का जो स्वरूप है, मोटिवेशन जो है, वो टाइम के अनुसार बदलता गया। देखो, नाइनटीन नाइंटीज़ में ग्लोबलाइजेशन भी काफ़ी ज़्यादा तेज़ी से आया, तो उसके बाद टेररिज्म भी एकदम से बढ़ गया। क्यों? यहाँ पे देखो क्वेश्चन बन सकता है, impact of globalisation on terrorism, globalisation का टेररिज्म पर क्या प्रभाव पड़ा। देखो, टेररिस्ट ज़्यादा एक्टिव हो गए ग्लोबलाइजेशन के बाद, क्योंकि बॉर्डर्स जब विभिन्न देशों के बीच डाइल्यूट हुए तो टेररिस्ट जो अपना प्रोपगेंडा स्प्रेड करते हैं, माइंड वॉश करने की कोशिश करते हैं, उनको माइंड वॉश करना और भी ज़्यादा आसान हो गया। ऐसी ऐसी टेक्नोलॉजी आई कि इंफॉर्मेशन स्प्रेड करना काफ़ी आसान हो गया, चोरी छुपे बात करना आसान हो गया। तो देखो, इन एग्जाम्पल्स के बेस पे आप कह सकते हो कि मॉडर्न टेररिज्म और ग्लोबलाइजेशन के बीच एक गहरा नाता है। आप एक बात बताइए, आईएसआईएस शुरू में इराक में आया था, लेकिन बाद में आईएसआईएस ने अपनी जड़ें जमाई, इस्लामिक स्टेट ने अपनी जड़ें विभिन्न देशों में जमा ली। शुरू में तो इराक में आया था, लेकिन ये ग्लोबलाइजेशन का ही नतीजा है कि इस्लामिक स्टेट अपनी आइडियोलॉजी को दूसरे देश में भी बहुत से लोगों को आकर्षित कर पाया अपनी आइडियोलॉजी की सहायता से। तभी इस्लामिक स्टेट ने और भी दूसरे देशों में अपनी जड़ें जमाने की कोशिश की। ये ग्लोबलाइजेशन का ही एग्जाम्पल है। इसके बाद हम टेररिज्म की डेफिनेशन की बात करते हैं। देखो, टेररिज्म को डिफाइन करना बहुत ही मुश्किल काम है, क्योंकि अलग-अलग इंटरप्रिटेशंस हैं। तो टेररिज्म की जो डेफिनेशन है काफ़ी ज़्यादा सब्जेक्टिव रहती है। हम डिस्कस करेंगे वो डेफिनेशन जो आपको एग्जाम में लिखनी है, लेकिन फिर भी टेररिज्म को डिफाइन करने में काफ़ी दिक्कतें आती हैं। देखो, मैं आपको दो एग्जाम्पल्स देता हूँ। मान लीजिए ए बी को मार देता है, क्यों? क्योंकि ए की पर्सनल दुश्मनी है बी के साथ में। और दूसरे केस में ए बी को मार देता है क्योंकि ए इस्टाब्लिश्ड रूल को खत्म करके, डिस्ट्रॉय करके कोई दूसरा रूल इस्टाब्लिश करना चाहता है, दूसरी सरकार इस्टाब्लिश करना चाहता है। तो बताइए, पहला केस टेररिज्म से संबंधित है या फिर दूसरा केस? आपने बिल्कुल सही सोचा है, दूसरा जो केस है वो टेररिज्म से संबंधित है। तो देखो यहाँ पे डिफरेंस क्या आया, यहाँ पे डिफरेंस आया ऑब्जेक्टिव का। एक पर्सन ए किसी पूरे परिवार को गोली मार देता है, बी के पूरे परिवार को गोली मार दिया, दस लोगों को, दस लोगों को मार दिया, लेकिन ये टेररिज्म नहीं है। क्यों? क्योंकि ए की दुश्मनी है बी के परिवार के साथ। लेकिन ए का अगर ऑब्जेक्टिव ये है कि पॉलिटिकल कोई ऑब्जेक्टिव है तो फिर ये टेररिज्म की कैटेगरी में आएगा। तो यहां पे फोकस ऑब्जेक्टिव पे है, इंटेंशन पे है।
डिबेट्स और भी काफी सारे हैं टेररिज्म की डेफिनेशन में। जैसे देखो, क्या टेररिज्म सिर्फ नॉन स्टेट एक्टर्स के द्वारा कैरी आउट किया जाता है? मतलब क्या सिर्फ, सिर्फ नॉन स्टेट जो एक्टर्स होते हैं, नॉन स्टेट ऑर्गेनाइजेशंस, वही टेरर ऑर्गेनाइजेशन हो सकती हैं? क्या कोई स्टेट, कोई देश टेररिज्म संबंधित एक्टिविटीज को कैरी आउट नहीं कर सकता? ये भी एक डिबेट है, अभी डेफिनेशन में आगे आएगा भी। क्योंकि देखो यूएसए के ऊपर आरोप लगता है कि उन्होंने काफी सारे देशों में, जैसे लीबिया में, कई सारे दूसरे देशों में उन्होंने टेररिज्म को स्प्रेड किया है। तो ये स्टेट स्पॉन्सर्ड टेररिज्म है जो यूएसए ने किया है। और भी डिबेट्स हैं, जैसे अब कुछ एक्सपर्ट्स बोलते हैं कि टेररिज्म का शिकार इनोसेंट सिविलियंस होते हैं, तो फिर दूसरे एक्सपर्ट्स क्वेश्चन पूछते हैं, अच्छा तो अगर मान लीजिए मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट्स को निशाना बनाया जाता है तो क्या वो टेररिज्म नहीं है? तो ये सब डिबेट्स हैं जो हमने डिस्कस की। अब देखो एग्जाम में आपको लिखना हो तो आप ये लिख सकते हो, terrorism can be seen from above and below. Above मतलब स्टेट के द्वारा जो टेररिज्म को डिफाइन किया जाता है। ये एफबीआई की डेफिनेशन है जो कहती है unlawful use of violence to intimidate और coerce a government the civilian population in furtherance of political और सोशल ऑब्जेक्टिव। इसका मतलब ये है गैर कानूनी ढंग से वायलेंस का इस्तेमाल करना गवर्नमेंट को या फिर सिविलियन पॉपुलेशन को डराने के लिए, धमकाने के लिए, उनको फोर्स करने के लिए, ताकि अपने पॉलिटिकल और सोशल ऑब्जेक्टिव्स को सर्व किया जा सके। तो मैंने कहा था ना आपको कि ऑब्जेक्टिव वर्ड यहां पे इंपॉर्टेंट है, इंटेंशन, ऑब्जेक्टिव, ये इंपॉर्टेंट है। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है from above. From above aspect जो है टेररिज्म का, वो देखो स्टेट स्पॉन्सर्ड टेररिज्म से संबंधित है। गवर्नमेंट टेरर, सरकार के द्वारा जो टेरर फैलाया जाता है, बेशक वो डायरेक्टली फैलाएं या फिर स्पॉन्सर करें टेरर को, यानी स्टेट का किसी प्रकार से इन्वॉल्वमेंट होता है टेरर में। जैसे पाकिस्तान के ऊपर आरोप लगते हैं और वो आरोप कहीं ना कहीं देखो सही भी है। कश्मीर में जो टेररिज्म स्प्रेड होता है वो पाकिस्तान स्पॉन्सर्ड है। तो ये एग्जाम्पल है फ्रॉम अबव टेररिज्म का। इसके बाद देखो गुडिन की जो डेफिनेशन है टेररिज्म की, वो आप कोट कर सकते हो आंसर्स में। गुडिन ने कहा था terrorism is a form of political violence that aims to achieve its objectives through creating a climate of fear and apprehension. मतलब जो लोग टेररिस्ट होते हैं वो पॉलिटिकल वायलेंस का सहारा लेते हैं अपने ऑब्जेक्टिव्स को अचीव करने के लिए, और करते कैसे हैं, डर का एक माहौल तैयार करके। ये हम डिस्कस कर चुके हैं कि टेररिज्म एक इंटरप्रिटेशन का मामला है। कोई पर्सन एक देश के लिए टेररिस्ट हो सकता है और दूसरे देश के लिए हीरो हो सकता है। जैसे बुरहान वनी टेररिस्ट हैं India के लिए, लेकिन पाकिस्तान के जो लीडर्स हैं उसे हीरो बताते हैं। वैसे ये एग्जाम्पल समझने के लिए है, आप आंसर में मत इस्तेमाल कीजिएगा।
लेकिन देखो कुछ भी हो, बार्नेट कहते हैं टेररिज्म को आप मोरली तो बिल्कुल भी जस्टिफाई कर ही नहीं सकते, कितना भी नोबल आपका गोल हो, लेकिन आप टेररिज्म को मोरली जस्टिफाई नहीं कर सकते। तो इस प्रकार से देखो हमने टेररिज्म का बेसिक समझ लिया, मतलब क्या होता है टेररिज्म का। देखो 2001 में यूएसए के वर्ल्ड ट्रेड सेंटर और दूसरी जगहों पर अटैक हुआ था, तो उसके बाद यूएसए ने वार ऑन टेरर छेड़ा था। क्वेश्चन ये है, 20 साल हो गए, क्या टेररिज्म हार चुका है? देखो जब यूएसए ने वार ऑन टेरर छेड़ा ना, इनिशियली कुछ तो हेल्प मिली, जैसे अफगानिस्तान, पाकिस्तान, खास करके अफगानिस्तान, यहाँ पर बहुत सारी टेरर ऑर्गेनाइजेशंस एक्टिव थी जैसे अलकायदा, लेकिन यूएसए के इंटरवेंशन से अलकायदा बहुत कमजोर हो गई। अलकायदा के अलग अलग ऑफशोट्स हैं, मतलब ब्रांचेज हैं अलग अलग जगहों पर। यह बात सच है कि जैसा अटैक इन्होंने 2001 में किया था वैसा अटैक अभी तक नहीं हुआ है और भगवान करे हो भी ना। मतलब कहने का देखो ये है कि कुछ तो फर्क पड़ा है जरूर, लेकिन यूं कहना कि आतंकवाद अब हार चुका है, एक मेजर थ्रेट नहीं है, ये बात देखो गलत होगी। जो विजन लादेन में था वैसा विजन जो लादेन के सक्सेसर थे, अलकायदा के दूसरे लीडर्स थे, इनका नाम भी दिया हुआ है, इनको आंसर में लिखने का कोई फायदा नहीं है, इनमें वो विजन नहीं था। और देखो हो ये गया धीरे धीरे ये जो अलग अलग ब्रांचेस है ना अलकायदा की, अलकायदा के जो मेन लीडर हैं उनका होल्ड इन ब्रांचेस पे कम होता गया। इसलिए बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशंस ऐसी हैं जो अलकायदा का सिर्फ नाम नाम यूज कर रही हैं, लेकिन अलकायदा का इन्फ्लुएंस उनके ऊपर उतना नहीं है। इसी थीम पर देखो आतंकवाद का ना डिसेंट्रलाइजेशन हो गया है। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर लोन वोल्फ टेररिस्ट, मतलब जो इस्लामिक स्टेट की या फिर अलकायदा की आइडियोलॉजी से प्रभावित है और अपने आप से ही टेरर अटैक अंजाम दे देते हैं। अब ऐसे लोगों को कैसे पकड़ा जाए? देखो आतंकवादी मिलकर काम करते हैं ना, तो उनको पकड़ना आसान होता है, कोई ना कोई इनपुट मिल जाती है। लेकिन कोई पर्सन है वो रेडिकलाइज हो चुका है, उसके मन में क्या चल रहा है ये जानना मुश्किल है। ऐसे लोगों को पकड़ना इंटेलिजेंस एजेंसीज के द्वारा मुश्किल हो जाता है। और आतंकवाद देखो फॉर्म बदल चुका है आज के समय में। जैसे यूएस में जो अटैक हुआ 2001 में, मुंबई में जो अटैक हुआ 26/11, वो तो देखो हो सकते हैं, लेकिन इसके अलावा टेक्नोलॉजी ऐसी आ गई है कि आप दूर बैठे रिमोट कंट्रोल से बम अटैक कर सकते हो। ड्रोन अटैक बहुत होने लगे हैं, मतलब नई नई टेक्नोलॉजी आ गई है तो खतरा भी बहुत ज़्यादा बढ़ गया है।
पहले आतंकवादियों के द्वारा रिक्रूटमेंट करना मुश्किल होता था, लेकिन इंटरनेट के एज में रिक्रूटमेंट करना काफी आसान हो गया है। बहुत बार तो ऐसा होता है रिमोट हैंडलर, मतलब रेडिकलाइज्ड जो यूथ होते हैं उनका हैंडलर दूर बैठा होता है किसी दूसरे देश में, दुबई में या फिर दूसरे देश में, सारी इंस्ट्रक्शंस देता रहता है और कभी भी उसके पकड़े जाने की संभावना जो है नील होती है। तो इससे खतरा जो है वो और ज़्यादा बढ़ गया है। कल को देखो आतंकवादी साइबर सैबोटेज भी कर सकते हैं। जैसे अभी तक तो चाइना पर आरोप लगता है, रशिया पर आरोप लगता है कि चाइना और रशिया के जो हैकर हैं वो दूसरे देश के क्रिटिकल इंफ्रास्ट्रक्चर को कई बार नुकसान पहुंचाने की कोशिश करते हैं। मान लीजिए आतंकवादियों ने हैकिंग सीख ली तो, तो वो लगातार हैकिंग के जो अटेम्प्ट हैं, साइबर सैबोटेज के जो अटेम्प्ट हैं वो करते रहेंगे। तो कहने का मतलब ये है टेररिज्म की जो चुनौती है वो देखो पहले से भी ज़्यादा खतरनाक है। आतंकवाद खत्म नहीं हुआ है, अपनी फॉर्म चेंज कर चुका है। इतिहास हमें एविडेंस प्रोवाइड करता है, बहुत से लोग, बहुत से लीडर्स जो पॉलिटिकल पावर हासिल करना चाहते हैं वो देखो आतंकवाद का इस्तेमाल करते रहेंगे। जैसे देखो ये तालिबान जैसे लोग हैं, आपको सही में लगता है कि इनको इस्लाम से कोई लेना देना है? नहीं, इनको सिर्फ पावर से लेना देना है। सत्ता चाहते हैं ये और कुछ नहीं। मतलब सत्ता हासिल करने के लिए रिलीजन इनके हाथों में एक टूल है। उसी प्रकार से दूसरे आतंकी संगठन हैं जो इस्तेमाल करते हैं धर्म का पावर हासिल करने के लिए, अपनी आर्मी बनाने के लिए। जैसे देखो इंडिया में भी बहुत से जो इन्वेडर्स थे वो धर्म का सहारा लेते थे, धर्म के नाम पे अपनी आर्मी को मोटिवेट करते थे। तो ये चीज खत्म नहीं होने वाली है। आवश्यकता ये है कि हमारे देश में हम देखो हमारा जो इंटेलिजेंस का आर्किटेक्चर है उसे स्ट्रोंग बनाएं, ताकि अगर कोई शेल एक्टिवेट है आतंक संबंधित तो उसे समय रहते पकड़ा जा सके और आतंकी घटना को होने से रोका जा सके। सरकार को देखो तैयारी करनी होगी। कश्मीर में भी आप देख लीजिए जैसे माइनॉरिटीज को निशाना बनाया जा रहा है। क्या चाहते हैं आतंकवादी? यही तो चाहते हैं कश्मीर में हालात ऐसे पैदा हों, एक तरफ मतलब विभिन्न धर्मों के लोगों की आपस में नफरत पैदा हो, दूसरी तरफ देश के दूसरे हिस्सों में भी कश्मीर के लोगों के खिलाफ नफरत पैदा हो। तो यही तो आतंकवादी चाहते हैं कि आपस में विभिन्न धर्मों की लड़ाई करवा दें और इंडिया एज ए कंट्री वो पिछड़ जाए। उनकी सोच ही ये है। खैर कंक्लूजन इस आर्टिकल का यही निकलता है, आतंकवाद खत्म नहीं हुआ है, नहीं होगा, फॉर्म चेंज कर चुका है और सरकार को भी अपने तरीके बदल लेने चाहिए आतंकवाद से निपटने के लिए। ये हमने पूरा आर्टिकल डिस्कस किया। हमारी आज की इस डिस्कशन में इतना ही है। चार इश्यूज हमने आज डिस्कस किए। Thank you, thank you very much for discussion.